दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ कि अपने Aadhar card में कैसे दोस्तों mobile number को link कर सकते हो घर बैठे बिना किसी आधार सेंटर जाए, यानी कि आधार सेंटर आपको जाने का ज़रूरत नहीं है। आप दोस्तों घर बैठे अपना mobile number को link कर सकते हो अपने Aadhar card में। दोस्तों ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिसका दोस्तों अभी तक Aadhar card में mobile number link नहीं है, जिससे दोस्तों ऑनलाइन सर्विसेज का लाभ यहाँ पे नहीं उठा सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ, इस वीडियो को आखिरी तक बने रहना, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे न्यू अपडेट आ चुका है, नया तरीका आ चुका है। अब दोस्तों घर बैठे अपना mobile number link कर सकते हो अपने Aadhar card में। बिल्कुल दोस्तों आप मात्र पचास रुपया चार्ज देके इस वीडियो में सब कुछ बताऊंगा, तो इस वीडियो का आखिरी तक बने रहना। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों उसके लिए सबसे पहले अपना गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। गूगल क्रोम को ओपन करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप दोस्तों वीडियो को पूरा देखना। मैं दोस्तों यहाँ पे कुछ न्यू अपडेट आया है उसके बारे में भी बताने वाला हूँ, फिर दोस्तों बाद में कमेंट करना, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग बिना वीडियो को पूरा देखे ही कमेंट कर देते हैं, भाई नहीं होता है, नहीं होता है, ऐसे वैसे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, उसके बाद ही कमेंट करना। इस वीडियो में कुछ नया अपडेट आया है तो नया अपडेट आया है, इसलिए इस वीडियो को बना रहा हूँ, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। उसके लिए दोस्तों यहाँ पे सर्च वाला पे ऑप्शन पे आपको लिख देना है I P B B, यहाँ पे लिख देना है पी। जैसे यहाँ पे देखते हो इसे दोस्तों लिख के सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च करोगे तो दोस्तों यहाँ पे देखते हो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक दिख रहा है आपको। दोस्तों इसे लिंक पे क्लिक कर देना है, यानी कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की तरफ से। जैसे दोस्तों आपको पहले भी पता होगा, आप कमेंट करने मत जाओ भाई, पहले सुन लो। यहाँ पे था दोस्तों बहुत सारे इलाका में यहाँ पे ऑनलाइन सर्विसेज का यहाँ पे सुविधा नहीं था कि घर बैठे जाके नहीं कर सकते थे, लेकिन दोस्तों यहाँ पे इंडिया पोस्ट बैंक की तरफ से न्यू अपडेट निकाला गया है। अब दोस्तों हर पोस्टमैन को दे दिया गया है कि आप घर बैठे, यानी कि आप किसी का भी mobile number को link कर सकते हो Aadhar card में। तो दोस्तों अभी न्यू अपडेट आया है। पहले दोस्तों अगर आप ऑनलाइन अप्लाई कर चुके थे तो दोस्तों आपको दोबारा से यहाँ पर रिक्वेस्ट लगा देना है। आपका दोस्तों पाँच से छः दिन के अंदर में पोस्टमैन आपके घर पे आएगा और आपका link कर देगा। इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा, इसका वेबसाइट पे आओगे। अब दोस्तों इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा जैसे यहाँ पे देखते हो। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देखते हो एक थ्री डॉट खुद दिखता है, यानी कि लेफ्ट साइड में पर्सनल लिखा है। यहाँ पे दोबारा से देखते हो, मैं अंडरलाइन भी कर रहा हूँ, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद स्क्रॉल डाउन करना। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है सर्विस रिक्वेस्ट का। जैसे यहाँ पे देखते हो service request, service request button पे क्लिक करना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखते हो नॉन आईपीपी कस्टमर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा। थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पे वेट करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों आपका नेटवर्क भी स्पीड रहना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा आपको वेट कर लेना पड़ता है। अब दोस्तों इस टाइप से खुल जाएगा तो आपको स्क्रॉल डाउन करना है।
स्क्रॉल डाउन करना तो बहुत सारे ऑप्शन खुल जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सर्विस रिक्वेस्ट फॉर्म यहाँ पे ए वाले फर्स्ट नंबर पे आपको क्लिक कर देना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डायरेक्टली दे दूंगा, उस लिंक पे आपको क्लिक करके आप इस पोर्टल पे आ सकते हो। इस पे फर्स्ट लिंक पे है, जैसे ही क्लिक करोगे तो थोड़ा सा यहाँ पे आपको वेट करना पड़ता है। जैसे यहाँ पे देख सकते हो इस टाइप से घूमने लगेगा, इस टाइप से दोस्तों दिख जाएगा। यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे ऑप्शन खुल जाएगा, जैसे देख सकते हो अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, आधार एटीएम भी यहाँ पे रिक्वेस्ट लगा सकते हो। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि mobile number update करने के लिए, तो यहाँ पे देख सकते हो आधार मोबाइल अपडेट लिखा है, आपको दोस्तों इसी पे टिक करना है, इस टाइप से टिक करना है। उसके बाद यहाँ पे डिटेल भरना है, जैसे यहाँ पे मिस्टर हो मिस हो इस टाइप से भर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखते हो आपका फर्स्ट नेम भरना है, आपका लास्ट नेम, उसके बाद दोस्तों आपका mobile number जो link करना चाहते हो उसको यहाँ पे भर देना है। ईमेल आईडी ऑप्शनल है, अगर आप भरना चाहते हो तो भर सकते हो, अदरवाइज दोस्तों आपको रजिस्टर करते समय ईमेल आईडी मांगा जाएगा तो आप वहाँ पे देखते हो। उसके बाद आपका address line one, address line two आपका। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका पिन कोड भर देना है। जैसे यहाँ पे देखते हो आपका पिन कोड यहाँ पे जैसे ही भरोगे ऑटोमेटिक दोस्तों आपका नियरेस्ट जो भी यहाँ पे सेंटर रहेगा जिसमें आधार का अपडेट मिला होगा वो दोस्तों ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा और ऑटोमेटिक सारा चीज़ यहाँ पे फिलअप हो जाएगा, स्टेट वगैरह सब कुछ यहाँ पे डिटेल्स में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या लिखना है, यहाँ पे लिखना है कि मेरा आधार यानी कि मेरा Aadhar card me mobile number update करना है, हिंदी से भी टाइप कर देना। उसके बाद यहाँ पे टिक कर देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है कैप्चर कोड, इसी को यहाँ पे डाल देना। उसके बाद दोस्तों सबमिट बटन पे क्लिक कर देना। सबमिट बटन पे जैसा ही क्लिक करोगे तो आपका रिक्वेस्ट चला जाएगा आपके पोस्टमैन के पास, जिस जो भी यहाँ पे एड्रेस सेलेक्ट की हो वही पोस्टमैन के पास चला जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी mobile number आप डाले थे, यहाँ पे mobile number जो भी आप mobile number डालोगे उस mobile number पे आपको दोस्तों कॉल किया जाएगा और कितना तारीख को आएगा, एक से दो दिन के अंदर में आपको यहाँ पे आ रहा हूँ बोल के यहाँ पे बोलेगा, या तो दोस्तों आपको पोस्ट ऑफिस बुलाएगा या तो डायरेक्टली आपको घर पे आएगा। और दोस्तों आप पचास रुपया लेगा क्योंकि mobile number update करने में पचास रुपया। और दोस्तों आपका बायोमेट्रिक यानी कि फिंगरप्रिंट लेके आपका दोस्तों तुरंत से तुरंत अपडेट कर देगा और चौबीस घंटे के अंदर में आपका mobile number update हो जाएगा। अभी दोस्तों सारे पोस्ट ऑफिस में दे दिया गया है, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को बना रहा हूँ। पिछले वीडियो को बनाया था उसमें बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि नहीं आता है, लेकिन दोस्तों आप दोबारा से रिक्वेस्ट लगा के देखो, आपके घर में पाँच से छः दिन के अंदर में आपका पोस्टमैन आपके घर पे आके दोस्तों आपका Aadhar card को अपडेट कर देगा। क्योंकि दोस्तों हमारे इलाका पूरा देहाती इलाका है, यानी कि गांव इलाका है, लेकिन भी हमारे इलाका में पूरा दोस्तों यहाँ पे आ चुका है, सारे लोगों का अपडेट भी हो चुका है। और दोस्तों मैं डाकिया से भी पूछा तो बोला गया कि भाई सभी लोगों को मिल चुका है, आप किसी को भी रिक्वेस्ट लगा सकते हो, घर पे आके कर देगा। तो दोस्तों इस वीडियो में यही चीज़ जानकारी देना था। जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करना। कोई भी प्रॉब्लम है, सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर कमेंट करना। लेकिन दोस्तों एक बार रिक्वेस्ट जरूर करना, अगर आपका mobile number link नहीं है तो link हो जाएगा, पाँच से छः दिन के अंदर में डाकिया आपके घर पे आके link कर देगा।